वेलकम फ्रेंड्स, सो स्वागतम दोस्तों। आज के इस video में Parkinson disease में डॉक्टर द्वारा प्रयोग लाई जाने वाली अलग-अलग दवाओं के बारे में हम जानकारी जानेंगे, जिसके लिए आप लोगों ने कई बार मुझे डिमांड की थी। हम इस video में जानेंगे ये Parkinson disease क्या है, इसमें किन-किन प्रकार की दवाइयों का प्रयोग डॉक्टर द्वारा लिया जाता है, वह दवाइयाँ क्या-क्या नाम से मिल जाती है और इसके अलावा क्या अन्य महत्वपूर्ण जानकारी इस video में जानेंगे। इसलिए video को बिना स्किप के अंत तक देखें, जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज भी कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Parkinson disease एक C N S central nervous system से जुड़ी हुई बीमारी है, जिसमें व्यक्ति की बॉडी मूवमेंट बहुत ज़्यादा प्रभावित होती है। जब व्यक्ति को ये बीमारी होती है तो व्यक्ति के मस्तिष्क में नर्व सेल डैमेज हो जाती है, जिस कारण से व्यक्ति के मस्तिष्क में डोपामिन का लेवल गिर जाता है और उसमें Parkinson disease के लक्षण दिखाई देते हैं। अगर लक्षणों की बात करें तो मुख्य जो लक्षण है उसमें व्यक्ति के हाथ में कंपन होने लगता है। स्पेशली एक हाथ में कंपन हो गया होगा, यह राइट या लेफ्ट कोई भी हो सकता है और यह कंपन अनैच्छिक होता है, वो चाह के भी नहीं रोक सकता है। जब किसी भारी वस्तु को होल्ड करता है, पकड़ता है, तो यह कंपन एक बार रुक जाता है, लेकिन यदि किसी हल्की वस्तु को होल्ड करेगा, जैसे चाय का कप है, खाने की कुछ वस्तु है, तो वो कंपन नहीं रुकेगा। तो यह एक बहुत बड़ी समस्या Parkinson disease में देखी जाती है। इसके अलावा व्यक्ति की जो बॉडी का मूवमेंट है बहुत ही ज़्यादा स्लो हो जाएगा, चलने फिरने की स्थिति, अ, काम करने की जो गतिविधि है यह भी बहुत स्लो हो जाएगी। किसी किसी व्यक्ति के मुंह से लार भी निकलने लग जाती है, क्योंकि यह जो स्थिति कई बार होठों पे भी आ जाती है, होठों पे भी व्यक्ति का कंट्रोल नहीं रहता है। और ज़्यादातर जो समस्या एक देखी गई है वो होती है व्यक्ति में जो बॉडी का बैलेंस है वह नहीं बन पाता, वो कड़क होकर चलता है या वो चलने में असमर्थ रहता है, बैठ भी नहीं पाता। तो यह कुछ समस्याएं मुख्य रूप से Parkinson disease में देखी गई है। और जब Parkinson disease का पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर के द्वारा उनकी आवश्यकता के अनुसार तथा उनकी जो medicine हिस्ट्री है उसके अकॉर्डिंग दवा उसे दी जाती है, उसका इलाज किया जाता है। यहाँ इस video में हम Parkinson disease में प्रयोग लाई जाने वाली सभी दवाओं के बारे में जानेंगे, जिसमें लगभग पाँच से सात तरह की अलग-अलग दवाइयाँ उनको हम कवर करेंगे। इसमें जो सबसे पहली दवा है वह है लीवोडोपा टेबलेट, जिसे हम एल डोपा नाम से भी जानते हैं। यह एक डोपामिन प्रीकर्सर है जो हमारे मस्तिष्क में जाकर डोपामिन के लेवल को बढ़ाने का कार्य करता है। दूसरी दवा है कार्बिडोपा। यह पेरिफेरल डीकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर दवा है जो लीवोडोपा के मेटाबॉलिज्म को रोकता है, जिस कारण से लीवोडोपा मस्तिष्क में डोपामिन के लेवल को बढ़ा सके। इसी कारण से इन दोनों ही दवाओं को, लीवोडोपा तथा कार्बिडोपा को एक साथ में दिया जाता है। और इसकी एक टेबलेट मोस्ट पॉपुलर है जिसको आप सभी जानते होंगे, उसकी पॉपुलर ब्रांड नेम है Syndopa tablet, जिसका बहुत ही ज़्यादा प्रयोग Parkinson disease में किया जाता है। यही कारण है Syndopa tablet में लीवोडोपा तथा कार्बिडोपा मिलाए जाते हैं। अगर इसकी स्ट्रेंथ की बात करें तो ये Syndopa tablet की स्ट्रेंथ है 110 मिलीग्राम, 125 मिलीग्राम तथा 275 मिलीग्राम। यह इसकी मुख्य स्ट्रेंथ है जो मरीज की नीड के अकॉर्डिंग डॉक्टर द्वारा दिया जाता है।
अगली दवा है बेनसेराजाइड टेबलेट। यह भी कार्बिडोपा के सिमिलर ही है, सेम ग्रुप की ही दवा है जो है पेरिफेरल डीकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर ग्रुप की दवा। यह भी लिवोडोपा के कॉम्बिनेशन में ही बनाई जाती है। इसके कॉम्बिनेशन की जो पॉपुलर ब्रांड है वह है मेडोपार टेबलेट। इसमें लिवोडोपा तथा बेनसेराजाइड दोनों ही होते हैं। इसकी जो स्ट्रेंथ है वह है 125 मिलीग्राम तथा 200 मिलीग्राम इस स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। अगली दवा है ब्रोमोक्रिप्टिन। इसकी सबसे पॉपुलर ब्रांड है Sicriptin tablet. यह एक इर्गोट डेरिवेटिव है। यह डोपामिन के एगोनिस्ट के रूप में भी कार्य करती है। यह डोपामिन के प्रोडक्शन के को बढ़ाने के लिए सहायता करती है। साथ ही इससे लेने के आधे घंटे के बाद में अपना असर बताना शुरू कर देती है और 6 से 10 घंटे तक अपना असर रखती है। इसके अगर स्ट्रेंथ की बात करें तो तीन अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, जिसमें 1.25 मिलीग्राम, 2.5 मिलीग्राम तथा 5 मिलीग्राम है। Parkinson disease में ब्रोमोक्रिप्टिन को बाद में दिया जाता है, शुरुआती स्टेज में नहीं दिया जाता है। शुरुआती स्टेज में लिवोडोपा दिया जाता है और लिवोडोपा को रिप्लेस करने के लिए इस टेबलेट का प्रयोग लिया जाता है। स्टार्टिंग में यह जो टेबलेट है बहुत ही लो डोज में दी जाती है, जो है 1.25 मिलीग्राम। उसके बाद आवश्यकता पड़ने पर धीरे धीरे बढ़ाई जाती है। पांचवें नंबर पर दो दवाइयां साथ में, वह है रोपिनिरोल तथा पिरामिपेक्सोल। यह दोनों ही दवाइयां हाल ही में डेवलप की गई है, न्यूली डेवलप्ड medicine है। ये दोनों ही नॉन इर्गोलिन दवा है जो डी टू तथा डी थ्री रिसेप्टर के एगोनिस्ट के रूप में कार्य करती है। अगर सामान्य भाषा में बात करें तो ये डोपामिन के लेवल को बढ़ाने का कार्य करती है। यह टेबलेट लेने के एक से दो हफ्ते तक अपना बेस्ट रिजल्ट बता देती है, बीमारी में काफ़ी अच्छा असर देती है और कई महीनों तक अपना असर रखती है। इसमें जो रोपिनिरोल दवा है इसकी पॉपुलर ब्रांड है रोपार्क टेबलेट। यह 0.25 मिलीग्राम, 0.5 मिलीग्राम, 1 मिलीग्राम तथा 2 मिलीग्राम की अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। साथ ही जो पेरामीपेक्सोल दवा है इसकी पॉपुलर ब्रांड है पेरामीपेक्स टेबलेट। इसकी स्ट्रेंथ भी रोपिनिरोल जैसे ही सेम ही है, 0.25, 0.5, 1 मिलीग्राम तथा 2 मिलीग्राम। अगली दवा है सेलेजिलिन। यह एक सेलेक्टिव M A O B inhibitor है जो M A O B iso enzyme को रोकता है। यह माइल्ड एंटी Parkinson इफेक्ट रखती है, इसी कारण से ज़्यादातर इसे लिवोडोपा के साथ में दिया जाता है और कई बार इसे सिंगल भी दिया जाता है। इसकी पॉपुलर ब्रांड की बात करें तो वह है Selgin tablet. यह 5 मिलीग्राम तथा 10 मिलीग्राम की दो अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है और इसकी जो डोज दी जाएगी शुरुआत में 5 मिलीग्राम ही दी जाएगी। इसे दिन में दो बार दिया जाता है, जिसे पहली टेबलेट सुबह ब्रेकफास्ट के साथ में लेना होता है और दूसरी टेबलेट लंच में दोपहर के खाने के साथ में लेना होता है। और जब ये टेबलेट दी जाती है तो जो लिवोडोपा की डोज है उसको धीरे धीरे कम कर दिया जाता है। इस तरह से इस टेबलेट का प्रयोग लिया जाता है। और यह कुछ दवाइयाँ थी जिनका प्रयोग Parkinson disease के इलाज के लिए किया जाता है। इनके अलावा भी कुछ दवाइयाँ हैं जिनका प्रयोग किया जाता है, उसमें trihexyphenidyl tablet, entacapone tablet, tolcapone tablet, procyclidine tablet, amantadine tablet, इन सभी टेबलेट्स को भी इस बीमारी को ठीक करने के लिए लिया जाता है। तो यहाँ पर हमने लगभग 12 प्रकार की अलग अलग दवाओं के बारे में जानकारी जानी है, जिसमें 6 से 7 प्रकार की दवाओं की डिटेल जानी और अन्य के नाम जाने जिनका प्रयोग Parkinson disease में लिया जाता है। इन सभी दवाओं को देखकर इस बीमारी को ठीक किया जाता है। उम्मीद करता हूँ नई जानकारी मिलने के साथ video आपको पसंद आया होगा। यह video आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जोर से बताएं। क्या ऐसे video और भी चाहते हैं वो भी मुझे बताएं, किस टॉपिक पे आप चाहते हैं, मैं आपके लिए ऐसा video बनाऊंगा। video को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।